Now we come to the word meaning. मैं आपको बाद में लिखने के लिए दूँगी, अभी मैं आपको समझा दे रही हूँ। बिलोइंग मीन्स होता है वेरी लाउड नॉइज, बहुत तेज आवाज़ जब होती है तो उसको हम बिलोइंग बोलते हैं। इनहेबिटेंट्स ऑक्यूपेंट्स, वहाँ के रहने वाले जो लोग होते हैं कि किसी भी जगह के निवासी होते हैं, इनहेबिटेंट्स निवासी, तो उनको हम इनहेबिटेंट्स कहते हैं, उनको इंग्लिश में ऑक्यूपेंट्स भी कहते हैं। बैरन मीन्स नॉट फर्टाइल, ऐसी जगह कि लैंड विद नो वेजिटेशन, जहाँ पर कोई भी चीज़ उगती नहीं है, उपजाऊ नहीं है, बंजर ज़मीन, उसको हम बैरन कहते हैं। एस्टोनिशमेंट सरप्राइज्ड, ग्रेटली सरप्राइज्ड, आश्चर्य, आश्चर्यचकित होना। Crumbled, broken into pieces, crush करना, किसी चीज़ को टुकड़ों में करके तोड़ के रख देना। ग्रैब, पिक सडनली, यहाँ पर वैसा तो ग्रैब निगलना होता है, लेकिन यहाँ पिक सडनली, अचानक से उसने, उसने निगला नहीं था बच्चे ने, अचानक से उसको उठा लिया था। यहाँ इसीलिए हियर लिखा हुआ है, हियर मीन्स इस लेसन में इसकी मीनिंग पिक सडनली, अचानक किसी चीज़ को उठाना, वैसे ग्रैब मीन्स निगलना होता है। So these are the meaning, word meanings. And now we come to the question answer. Why did the captain send the men to the land? कह रहा है कैप्टन ने जो मेन थे लोगों को, तो लोगों को वहाँ पर लैंड पर क्यों भेजा था? तो कैप्टन ने क्यों भेजा था? वाटर लाने के लिए। So the captain send the men to bring some water to the land. Water लाने के लिए भेजा था, ड्रिंकिंग वाटर लाने के लिए भेजा था। Why did the men rush back to the ship? कह रहा है कि जो मेन थे वो शिप के पीछे क्यों भागे? रश बैक माने पीछा करना, तो शिप के पीछे क्यों भागे? तो उन्होंने क्या देख लिया था? तो the men rush back to the ship because they had seen the monster. उन्होंने क्या देखा था? मॉन्स्टर देख लिया था। या आफ्टर सीइंग द मॉन्स्टर, इसके दोनों तरह से शुरू कर सकते हैं आप, चाहे तो यहाँ से उठा सकते हैं आंसर, क्योंकि आधा आंसर तो क्वेश्चन में ही होता है। तो the men rush back to the ship because they had seen the monster, monster देख लिया था। आप यहाँ से उठा सकते हैं कि after seeing the monster, monster को देखने के बाद the men rush back to the ship, दोनों तरह से आप इसको कर सकते हैं। फिर क्या है, चूज द करेक्ट आंसर्स। अब यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं, लेसन में जो सेंटेंसेस आए उनके आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। फर्स्ट सेंटेंस है the giant carried a reaping hook because, giant कहते हैं मॉन्स्टर को, जो वहाँ के जो पर्सन्स थे उनको जायंट कह रहे थे, बिग साइज था उनका, इसलिए राक्षस या दानव जिसे कहते हैं। तो कहते हैं जायंट जो है वो रीपिंग हुक लिए हुए था, क्यों लिए हुए था? तो क्यों उसको क्या करना था? Because he was going to reap the corn, क्योंकि वो फसल काटने जा रहा था। So B is the correct option of this sentence. Second, they put Gulliver on the ground to look at him because, उन्होंने गुलिवर को जमीन पर क्यों रख दिया? Because they had never seen such a tiny man. जैसे गुलिवर ने कभी इतने बिग साइज के लोगों को नहीं देखा था, ऐसे उन्होंने भी इतने टाइनी मीन्स स्मॉल, इतने स्मॉल पर्सन को कभी नहीं देखेगा, देखा था। तो उनको ये देखकर आश्चर्य लगा, इसलिए उन्होंने उसको ज़मीन पर रख दिया था।
गुलीवर वॉज, कह रहा है गुलीवर कौन था? फार्मर था, सेलर था, ड्वार्फ था कि जायंट था? तो गुलीवर वॉज अ सेलर, समुद्री यात्री था। सेलर कहते हैं समुद्री यात्री को। So Gulliver was a sailor. Now name the creature to whom you would like look like Gulliver. अब किसी ऐसे क्रीचर का नाम बताइए, ऐसे किसी प्राणी का नाम बताइए जो you would look like Gulliver, जैसा गुलीवर ने देखा है इस लेसन में कोई जीव, इतने बड़े बड़े बिग साइज के लोगों को देखा है, ऐसे ही किसी क्रीचर का नाम बताइए जो आपने कभी देखा हो या पहले कभी इस लैंड पर रहा हो। The creature is now extinct. अब उस वो क्रीचर अब नहीं है। एक्सटिंक्ट मीन्स उसका एग्जिस्टेंस खत्म हो चुका है, पहले था कभी। The word begins with the letter D. अब इसका क्लू भी दे रहे हैं कि उस क्रीचर का जो फर्स्ट लेटर है वो डी से स्टार्ट होता है। मीन्स कौन सा है? डायनासोर। अब डायनासोर नहीं है तो पहले डायनासोर थे, तो ये डायनासोर जो है क्या है, ऐसा ही एक क्रीचर था बिग साइज का जो पहले लैंड पर था और वो अब इसमें नहीं है। So this is the lesson Gulliver's Travels. You had you you will read this and do in your book. Okay, thank you.